तो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपका संदीप इन्फैलबल के इस टूटोरियल में तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग यानि सेवन लेशन का परगराफ 4 हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे यानि इसमें 4 परगराफ से पढ़ेंगे इसे पहले वाले में हमने परगराफ 3 तक कंप्लीट कर लिया था अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा होगा तो आपको राइट शैड में आपको एक आई समझने में किसी परकार का दिकत भी नहों तो आएए शुरू करते हैं और जानते हैं कि आगे क्या कहती है जर्मेन ग्रीड क्योंकि उन्हीं के द्वारा लिखा हुआ ये एक एसे है ठीक है आगे आ रहा है हमारा इन मेनी सोसाइटीज वुमन इस्टील गो फोर्थ फ्रम दे देखिए यहां पर थोड़ा साम लोग समझते चलेंगे लाइन बई लाइन पर अगरा क्लियर करते चलेंगे तो यहां पर दिखा रहा है इन मेनी सोसाइटीज यानि बहुत से समाजों में बहुत तेरे समाज में जो है वुमन इस्टील गो फोर्थ फ्रम दियर मदर्स हाउ वुमन यानि ओरते जो है अपनी मा के घरों से शादी के बाद at marriage to live with a mother in law यानि कि शादी के बाद क्या है कि ओरते जो हैं अपनी मा के घर छोड़ करके अपने सासु मा के घर wife के रूप में रहने के लिए जाती है of their husbands, यानि अपने husbands के मा के साथ रहने के लिए अपने मा के घरों को छोड़ करके जाती है, बहुत से समाजों में ऐसे देखने को मिलता है, बहुत से समाज के अलगभग हर समाज में ही ऐसा देखने को मिलता है, कि और जो है अपने घरों को छोड़ करके, अपनी मा के घरों को के यहां रहने के लिए जाती है it is a truism of anthropology that such a woman do not become members of their new family until they have born a child यानि यहां कहा जा रहा है कि it is a truism of anthropology मानो सास्त्रों का जो मानो सास्त्र है मानो सास्त्र के जनकारों का जो है यह कहना है या उनका मानना है that such women यानि यह औरत जो साधी के बाद जो दुसरे घरों में जा रही है यह औरत do not become members यानि वो member उस घर की नहीं होती है of their new family until they have born a child यानि कि जब उनकी साधी होती है ऐसा मानो सास्त्र लोगों का कहना है कि जब उनकी साधी होती है तो शाधी के बाद वो तब तक उस घर की member नहीं मानी जाती है जब तक कि their new family until they have born a child जब तक कि उसे एक बच्चे का जन्म नहीं हो जाता तब तक से जो है उस new family की member यानि के शदास्य नहीं मानी जाती है ऐसे मानो सास्त्र लोगों का मानना है वास्तवीकता भी है गाउं में भी देखने को ऐसा मिलता है कि जब किसी औरत की साधी होती है तो उसका बच्चा हो जाता है तब ही लोग जो है उसे ज़्यादा प्यार देना शुरू कर देते हैं नहीं तो काफी दिनों तक जब किसी सोसाइटीज दा मैरीज वोज क्वीट लाइकली टू है बिन अरेंजड बताया जारा है कि इफ वी कंसीडर अगर हम इन चीजों को देखें समझें तो यहां पर हमें एक बात पता चलेगा कि बहुत से समाजों में इन इस तरह के समाजों में जो साधियां होती है यानि साध मतलब यह जो घरों के द्वारा तै किया गया होता है लव मेरी से अलग ठीक है यानि इन सब समाजों में क्या है शाधियां जो है परिवारों के द्वारा तै की जाती है बिन अरेंजड इटीज अंडर स्टेवल दैट दा ब्राइड तो लॉंग फॉर्ड चाइल्ड हूव सबस्क्राइड ना बंच्राइड और उलेक तो लॉंग फ़ोल है कि साधियां तो जो है समाज में जो होती है वहां परिवारों के द्वार्य तो टाय कर दिया जाता है लेकिन यह ओर बात है और वो बात क्या है कि हम मानते हैं यह सारी चीज़ें यहां से दिखाया जा रहा है कि यह भी मानने योगे बाते हैं that the bride जो दुलहन होती है ठीक है जो दुलहन होती है वो longs for the child who will stand in the same intimate relationship to her as she with her own mother यानि कि कहा जा रहा है कि एक मा के लिए ठीक है एक मा के लिए यानि एक दुलहन के लिए कहिए या मा के लिए कहिए दुलहन ही ठीक रहेगा bride यहां पर दिया ना तो एक दुलहन के लिए एक बच्चा होना उतना ही महत्पून होता है child who will stand in the same intimate, utna ही महत पूर्ण होता है जितना की वो औरत खुद अपनी मा के लिए relationship to her mother as she with her own mother यानि कि utna ही महत पूर्ण होता है जितना की वो खुद अपनी मा के लिए थी यानि कि एक दुलहन को बच्चा होना बहुत ज़रूरी होता है वोतना ही महत्वपूर्ण है जितना की कभी इसके मां के लिए भी इसका जन्म होना महत्वपूर्ण था है तो ऐसा जो है होता है समाज की ये द्रिष्टी कोण बन चुकी है तो इस तरह की द्रिष्टी कोण को लोग जो मानते हैं समाजिक विचारधराओं को लोग मानते हैं तो इसलिए जो है इस महिला को इस सारे दोर से गुजरना पड़ता है. The western interpretation of such moors is that they are backward, cruel and wrong. It is assumed that the sexual relations between the spouses are perfunctory and exploitative and that all mothers-in-law are unjust and vindictive. कहा जा रहा है कि पस्षीमी दिरिष्टी कोण, पस्षीम का दिरिष्टी कोण जो है इसे बिल्कुल भी भीन है थोड़ा सा उपर आ जाते हैं दिखाते हैं आपको The western interpretation of such moors is that पस्षीमी का जो दिरिष्टी कोण है उससे बिल्कुल भी भीन है They are backward, cruel and wrong वे लोग जो है इसे बिल्कुल ही गलत मानते हैं पिछड़ापन मानते हैं किस चीज को इसी चीज को जो अभी कहा जा रहा था कि मतलब महिला को जो है बच्चा होगा तब ही जो है वो उस घर की सदस से मानी जाएगी ऐसा कहा जाता है तो इस बात को वो लोग क्या करते हैं? पिछड़ापन मानते हैं, उन लोग का मानना है कि इससे जो है, कि बच्चा का जन्म होगा तभी महिला जो है एक घर की सदा से मानी जाएगे, ये सही नहीं है, ठीक है? उन लोग को लगा कि ये पिछड़ा चीज है, ये पिछड़ लोगों की सोच है, ऐसा उनका मानना है, कि लोगों का? पस्चिमी लोगों का. आगे कहते हैं, it is assumed that the sexual relations between the spouses are perfunctory and exploitative, and that our mothers-in-law are unjust and vindictive. कहा जता है कि पस्चिमी दिरिश्ट्र कोण वाले तो इसे गुरा मानते ही हैं, और साथी साथ वे लोग ये भी अनुमान लगाते हैं, कि दमपतियों के बीच, जैसे it is assumed मतलब मानना, ऐसा भी मानना जाता है, कि जो sexual relationship होता है, जो दोनों दमपतियों के बीच में, spouses, यानि पति-पत्नियों के बीच में, जो sexual relationship होता है, वह एक करतब्य समझ कर होता है, ठीक है, करतब्य समझ कर किया गया कारे होता है, और social का परिचायक भी होता है, और सभी, यहां पे एक बात और आ रहा है, कि, and that, all mothers-in-law are unjust and vindictive, और कहा जा रहा है कि, और सभी सासे जो होती है, अन्याई होती है, ऐसा माना गता है, देखिए, अब हर औरत के लिए सास तो अन्याई होती ही है, one of the greatest difficulties in the way of feminist who are not covenistic and want to learn from women who still live within female society is the tendency of those women to withdraw into silent position, when participating in international, थोड़ा सा ये लंबा जा रहा है पर अगराफ का लाइन, आगे पढ़ देते हैं, फिर लाइन में आपको बताएंगे, four are conducted in languages which they cannot speak with fluency, women officials of the Sudden's government told me that they had give up going to international conferences, बहुत लंबा जा रहा है, थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं नहीं तो ऐसे समझ में भी नहीं आएगा one of the greatest difficulties, और भी जो है, बताया जा रहा है कि वैसी भी नारियां है, का जाता है, कि जो सिर्फ अपनी ही राष्टभात्सा और संस्कृति के मुलियों को नहीं समझ पाती है, यहां से, one of the greatest difficulties in the way of feminist who are not communistic and want to learn from women, वो जो है, और औरतों से सिखना चाहती है, यानि अन्य जगों जाकर के कुछ औरतों के बारे में, कुछ यह pregnancy के बारे में, या औरतों से related कई चीज़े के बारे में, जो है, समाजों में जाकर के वो सिखना चाहती है, who still live within female society is the tendency of those women to withdraw into silent opposition, और इसके लिए वो still live within female society, उसके लिए वो female society में जाती भी है, और वहाँ पे जहां पे आयोजन होता है, वहाँ पे जाती है, और सिखने की कोशिस करती है, tendency of those women to withdraw into silent opposition when participating in international, जहां भी international, यानि अंतराश्टिय सम्मेलन जहां भी आयोजन होता है, वहाँ बहुत संग के स्थिरिया, जो है वहाँ पे जाती है, ठीक है, और वहाँ पे जाकर के उसमें भाग लेती है, फोरा conducting languages which they cannot speak with fluency, वहाँ पे भाग तो लेती है, उस सम्मेलन में भाग लेती है, समझने के लिए, अपने life को समारने के लिए, लेकिन एक मूख के रूप में भाग लेती है, मूख सहभागी बन करके भाग लेती है, मूख सहभागी का मतलब यह हुआ, क्यों, इसलिए क्यों तो उस भाषा को या तो अच्छे से समझ नहीं पाती, और कुछ समाज भी पाती है, तो उस भाषा में वह बोल नहीं पाती, जिसके कारण इन्हें बहुत परिशानी होता, उन सम्मेलन में भाग लेना भी, lady, woman officials of the Sudanese government told me that they had given up going to international conferences, कहा जाता है, कि यहां पर इहां पर एक Sudanese government होता है, ठीक है, Sudanese government है, तो कहा जाiell है कि Sudanese airport का ये já यह उसका ये कहाना था वह जाना बंदर कर दी है क्या कर दी है इत्र लेंड entonces because they were tried tired of being told about their own lives instead of being consulted उसने जो है कहा कि उसने सुदानी जो गर्णमेंट की एक महिला है उन्होंने कहा कि उसने जो है इस तरह के इंटरनेशनल या इंटराश्टी सम्मेलानों में इसलिए क्योंकि उसे जो है उस भाषा का पुरा अच्छे तरह से ज्यान नहीं रहता या वह अपने बातों को वहाँ पे अच्छे से रख नहीं पाती जो विसेश चर्चा वहाँ पे होता उसको या तो अच्छे से समझ नहीं पाती या अपनी बातों को वहाँ पे रख नहीं पाती तोल्ड अबाउट दियर ओन लेंस इसलिए उसे लगा कि यह बिकार है तो इसलिए वह जाना भी वहाँ पे छोड़ दी ठीक है अगला परागराफ देखेंगे हम लोग कहा जता है कि दस इस परकार पस्षी में जो है वेस्ट उड रिगार्ड इट पस्षी में वाले लोग जो है इसको थोड़ा दुखद भी मानते हैं वो इस लिए और वो इस चीज के लिए दुखद बात मानते हैं कि एक औरत जो है जब उसके बच्चे का जन्म होता है तो जब उसके बच्चे का जन्म होता है तो वो अपना नाम खो देती है and become known as the mother of her firstborn और वो जो है अपने पहले बच्चे के जो जन्म होता है उसी के नाम से वो जाने जाने लगती है यानि उसको उसके बच्चे के नाम से जाना जाता है उसका खुद का नाम जो है लुप्ट हो जाता है वो इसे दुखत मानते हैं उन लोग का कहना है कि जो औरत काफी दिनों से अपना नाम बनाते आई थी आज एक बच्चे के साथी जो है उसका नाम भी लुप्त हो गया ठीक है आगे बता रही है कवित्री कहा जाता है कि जब एक बच्चे का जन्म होता है तो उसका जो है नाम उस बच्चे के साथी दब जाता है जब साधी के समय एकिस्तिरी की पहचान उसके पती के नाम के नीचे जब जाती है Husband's name at marriage ठीक उसी परकार जब किसी औरत की साधी होती है तो उसका नाम क्या होता है उसके पती के नाम के नीचे दब जाती है Sinking of the woman's lineage under her husband's name at marriage साधी के समय उसका नाम उसके पती के नाम के निचे दब जाती है उसी परकार से बच्चे के जनम के साथ उसकी मा का नाम जो बचा खुचा रहता है वो भी दब जाता है नि मा की पहचान बिलकुल भी नहिरा रह जाती है बलकि लुपत हो जाती है In many traditional societies the relationship between mother and child is more important than the relationship between husband and wife. कहा जा रहा है कि बहुत से समाजों में, परमपरागत समाजों में, in many traditional societies, बहुत से परमपरागत समाजों में देखा गया है कि the relationship between mother and child, यानि बच्चे, रिलेसंजी बिट्विन, यानि जो संबंध है between mother and child, लिए जो बच्चे और मा के बीच का जो संबंध होता है is more important वो बहुत ही जदा महत्पूर्ण होता है relation between husband and wife यानि कि बहुत से परंपरागत समाजों में ऐसा देखा गया है कि बच्चे और मा के बीच का जो relation होता है संबंध होता है वो कहीं न कहीं husband और wife के बीच के संबंध से जदा महत्पूर्ण होता है ऐसा जो है देखा गया है ठीक है तो क्योंकि जितना संबन्ध husband wife के बीच में होता है बच्चे के जन्म के साथ ही जो है मा का दया मोह जो होता है वो बच्चे के साथ लग जाता है तो ज्यादा महत्पूर्ण हो जाता है इन सम इंडीड दा चाइल्स रिलेशन सेप विद रेस्ट आफ इस फैमिली इस अज इंपोर्टन और इवेन मोर इंपोर्टन दैन आईदर और कहा जा रहा है कि इन सम और भी जो है इसके साथी साथ उस बच्चे का रिलेशन सेप यानि उसका संबन्ध जो है बाकी घर के फैम जो लोग है अन सदसे हैं उतना ही महत्वपूर्ण है जितना की महत्वपूर्ण मा के साथ था आगे है देखेंगे हम लोग यानि कि बहुत से समाजिक प्रथाओं में देखा गया है कि बच्चे जो हते हैं यानि बच्चे का जो अन्य संबन्ध है अन्य गहरा संबन्ध पर जो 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 दिया जाता है उनके माता पीता की कीमत पर होती है माता पीता के ही कीमत पर जो है उसका संबन्ध और भी लोगों के साथ होता है His aunts and uncles may be permitted greater physical intimacy with him in public than his parents उनके जो चाचा होते हैं बच्चे के जो चाचा चाची होती है या होते हैं उनके साथ भी बच्चे को जो है रहने के लिए अनुमती दिया जाता है चाचा चाची के साथ जो है रहने के लिए खूले रूप से माँ बाप से जैदा उनका गमिश्ट्रता होती है तो इस तरह से चाचा चाची और दादा जो होंगे घरों में उनके साथ भी बच्चे का घनिष्ट संबंध होता है इन मेनी ट्रेडिशनल सोसाइटीज और भी बहुत सारे परंपरागत समाजों में अफरीका की बात आ रही है यहाँ पर इन अफरीका एंड इंडिया यानि भारत और अफरीका के बहुत से परंपरागत समाजों में आगे हम लोग देखते हैं बाइलोजिकल फैमिली इस डेलिबरेटली वीकेंड बाइन फोर्स्ट एबस्टिनेंस और एक्च्वल सेपरेशन अफ़ पारेंट्स बताया जाता है कि भारत और अफरीका के बहुत से समाजों में जैविक परिवार जो होते हैं वो कमजोर होते हैं बाइलोजिकल फैमिली इस डेलिबरेटली वीकेंड यानि जैविक परिवार जो होते हैं वो बहुत कमजोर होते हैं कहां के भारत और अफरीका के जो हैं देखा जाए तो बहुत से समाजों में जो जैविक परिवार होते हैं वो कमजोर देखने को मिलते हैं by enforced abstinence or actual separation of parents, यानि कि बच्चे और माबाप के जो बीच का अलगाव का कारण होता है, वो विश्तिरित करम में किया जाता है, in order to strengthen the extended family, the children are not born at the within of the parents, but in response to a brother, pressure from the whole group, यानि कि बच्चे का जो जन्म होता है, यानि अब कहा जा रहा है कि family, the children are not born at the within, यहाँ पे जो है, थोड़ा कुछ गड़बर लग रहा है, यहाँ पे थोड़ा ध्यान देंगे आप लोग, यानि जो बच्चे का जो जन्म होता है, वो ऐसा लग रहा है, यह कभित्री की द्वरा, कि ऐसा लगता है कि उसके parents के चाह से नहीं, parents के एक्चा से नहीं, but in response to a broader pressure from the whole group, यानि पूरे whole group, यानि पूरे family के pressure के कारण, बच्चे का जन्म जो है, हो जाता है, यानि जितना फिकर माबाप को नहीं होता है, बच्चे के husband wife को नहीं होता है, तो उससे ज़्यादा परिवार वालों को फिकर रहता है, कि बच्चा नहीं हुआ, तो ये वो लोग भार बार बोलते रहते हैं, जिसके कारण जो है, बच्चे का जन्म हो जाता है, ठीक है, तो ये जो है एक बच्चे का जन्म, Economic Rationality of High Fertility and Investigation ये एक book का नाम है जिसमें इस तरह की बातों को चर्चा की गई है Population Studies volume 31 number 1 ये 1976 में publish हुआ था इस book में ये चीजे जानने को मिलेंगी ये आपके book में दिया है इसलिए मैंने भी हाँ पर type कर दिया है ठीक है आएए देखते है next paragraph 6 आज की इस वीडियो में हम लोग इतना ही तक पढ़ेंगे 6 परागराफ तक The woman who satisfies the longings of her peers by producing the child They are all anxious to see finds her achievement celebrated in ways that dramatize her success कहा जा रहा है कि इस तरिया जो बच्चे पैदा करके अपने लोगों को संतूष्ट करती है The woman who satisfies वह औरत जो लोगों को संतूष्ट करती है न संतूष्ट करती है The longings of her peers by producing the child एक बच्चे को जन्म दे करके जो महिला अपने परिवार वाले लोगों को खुश करती है संतूष्ट करती है They are all anxious वो भी इस बात से चिंतित रहती है या उसका भी शौक होता है कि वो भी देखे To see क्या देखे Finds her achievements कि उसने जो achievement प्राप्त की है यानि एक बच्चे को जो उसने जन्म दिया है तो उस चीज को बिलकुल भी जो है अच्छे तरह से एक achievement के रूप में मनाया जाए उसके इस success को जो है एक सुब औसर के रूप में एक तेवहार कुरूप में मनाया जाए ऐसा उसकी भी एक्षा होती है ठीक है ऐसा उसकी भी चाह होती है Among the few first person accounts of how this works in practice is this one from a young selective woman कहा जारा है कि Among the few first person यानि कि इस चाहत भरे उत्सों को किसी तरह मनाया जाए ये उसकी जो है एक्षा होती है Among few first person accounts of how this works in practice is this one from a young selective woman एक selective woman है एक उधारान के तौर पे एक महिला है जो की इसे किस रूप में देखती है और उसकी selective woman जो है उसकी एक्षा क्या है या उसके नजर में एक महिला के लिए क्या होना चाहिए और एक महिला कैसी होती है जब उसके बच्चे का जन्म होना होता है तो उसकी अवस्था किस तरह से होती है उसके नजर में क्या है हम लोग जानेंगे इस पर अगर आफके मादे हम से लेकिन सिलहेटी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं सिलहेटी एक जगा है तो सिलहेट एक जगा है तो सिलहेट एक जगा हो गया और वहां की जो महिलाएं है उसको ही सिलहेटी बोला जाता है जैसे माल लिजे कि भारत देश है तो भारत के जो महिलाएं होंगी या भारत के जो लोग होंगे तो भारती ये कहलाएंगे उसी परकार से पागिस्तान के लोग पागिस्तानी कहलाते हैं ठीक उसी परकार से यहां सिलहेट भी एक जगह है जहां की महिलाएं सिलहेटी वूमन कहला रही है ठीक है तो इस सिलहेटी वूमन के अपने दिमाग में क्या आता है क्या सोचती है वो the last few months of our pregnancy and about the first three months of the baby's life क्या रही है selective woman का ऐसा मानना है कि अगर कोई लड़की है जो बहुत ही भागे साली है उसके माता पिता जीवित भी है तो उसे जो है she goes to her mother's house तो वह अपने मा के घर जाती है यानि उसे अपने मा के घर जाने का मौका मिलता है अब समझ लेजिये कि अगर किसी लड़की को बच्चा भी जनने को है मतलब कोई लड़की अगर pregnant है तो अगर उसको अपने मा के जाने को मिल जाए तो यह बहुत ही उसके लिए अच्छा होता है क्योंकि वहाँ पे वो बिल्कुल ही mindly free होती है इसलिए जो है वहाँ पे उसका जाना अच्छा रहता है उचीत रहता है ऐसा selective woman का भी मानना है for the last few months यानी बच्चे का जन्म होने को होता है तो कुछ महीने पहले जो है वो वहाँ पे चली जाती है and about the three first three months और बच्चे के जन्म के पहले तीन महीने तक वहाँ पे रहती भी है लेकिन अभी के देखा जाए समाजों में तो ऐसा भी हो रहा है कि बच्चे का जन्म जो है उसके सशुराल में ही हो जा रहा है और उसके बाद वो अपने माईके आ रही है और लगभग एक सालों तक यानि बच्चा जब थोड़ा सा चलने उले लग रहा है तब तक से वो रह रही है ऐसा भी हो रहा है वहाँ पे जो है वो बहुत ही प्यार पाती है और उसकी देखवाल भी की जाती है कहाँ पे माईके में क्योंकि माईके में जो है उसका सब अपना होता है माता पिता भाई बहन जिसके साथ वो बचपन से रही होती है वहाँ पे किसी तरह का सर्म नहीं लगता है लजजा नहीं होता है किसी चीज को मांगने में नहीं होता है कि आदमी थोड़ा सरमाता है किसी नए जगह पे कुछ डिमांड करने में अपने गाँ में अपने माता पिता के साथ आदमी ओपन रहता है तो इसलिए बहिचक कोई भी चीज मांग लेता है खटा खाने को मन कर रहा है तुरंत मांग ले मतलब कुछ मन तो नहीं न कर रहा है खाने को, what do you fancy तुमारी इक्षा क्या है, all the time she is looked after, हमेशा जो है उसकी देखभालोती रहती है, घर में भावी है, भावी की भी बच्चे होंगे, मा है, पिता जी है, सब लोग है, बार-बार उसकी देखभाल की जाती है, पुछा जाता है उसके बारे में, the whole matter of pregnancy is one of celebration, यह जो पूरा समय होता है, जो pregnancy का, यानि एक बच्चे के अभी जन्म नहीं हुआ है, तब से लेकर के जन्म तक का जो समय होता है, यह पूरा एक उत्सव का समय होता है, एक उत्सव का सकते हैं, celebration, यानि यह एक त्योहार के तरह होता है, when the baby is born, it is an occasion of joy for the whole family, और जब, when, जब the baby is born, और जब बच्चे का जन्म होता है, जन्म हो जाता है, it is an occasion, इसको occasion पढ़ते हैं, occasion of joy for the whole family, यह बच्चे का जब जैसे ही जन्म होता है, तो वह समय जो होता है, वह है, मतलब एक खुशी के अउसर का समय होता है, occasion of joy, यानि खुशी के अउसर का समय होता है, पूरे family के लोगों के लिए, family के जितने भी member हैं, सभी family के लिए, एक अउसर का समय होता है, एक त्योहार जैसा समय होता है, the naming ceremony is lovely, और जो बच्चे का नाम करण का समय होता है, यानि जिस दिन बच्चे का नाम रखा जाता है, व और यह जन्म के कितने दिन बाद मना जाता है, it is held when the baby is seven days old, और जब बच्चा साथ दिन का हो जाता है, तब यह जो है naming ceremony, यानि नाम करण का ceremony उत्सव मना जाता है, a new dress is brought for it, एक नया dress बच्चे के लिए आता है, and a new sari for the mother, और मा के लिए एक नई sari भी लाई जाती है, यान नया नया कपड़ा पहनते हैं, माता भी और बच्चे भी, there is fisting and singing until late night, और जो है उस दिन पूरा रात तक भोज का कारेकरम और गाना बजाना का भी कारेकरम होता रहता है, मतलब देर रात तक, उस दिन बहुत ही खुशियों का महल होता है, the women and girls gather and sing songs, women, और लड़किया जो ह कोट्यार में, घरों में, आंगन में जो भी हो है, बैठती हैं और खुब खुशियों, खुशिया मनाती हैं, गीत गाती हैं, डान्स करती हैं, Garland of turmeric and garlic are owned to ward of evil spirits, और गार्लेंड, turmeric, हल्दी और गार्लेंड, यानि बच्चे को जो है, कुछ हल्दी और एक गार्लेंड यानि जो तवीज बाला जो होता है, माला कहा जा सकता है, तो उस तरह के चीजों को जो है, बच्चे को लगा जाता है, ward of evil spirits, भुरी अत्माओं से बच बच्चने के लिए, यानि किसी का नजर न लग जाए, इसलिए बच्चे को ये सब चीजे पहनावना दिया जाता है, that's when the name is chosen, जब बच्चे का नाम न चुनना होता है, उस समय इस तरह के परकिरियाएं अपनाई जाती है, the ceremony is held for the birth of a boy or a girl, यानि कि बच्चा हो या बच्ची हो, लड़का हो या लड़की हो, दोनों ही के लिए ये जो है ceremony मनाया जाता है, लड़का लड़की कोई भी जन्म ले, ये ceremony मनाया ही जाता है, naming ceremony, of course, it is considered better to have a boy, हलाकि ये भी मना जाता है कि अगर एक बच्चा होता है, तो वो बहुत ही ज्यादा अच्छा मानते है लोग, नहीं होता है कि हर किसी की ख्वाइश होती है कि एक लड़का का जन्म हो जाता, मतलब पहले लड़का होता, ऐसा ख्वाइश सबका रहता है, तो यहाँ पर दिखावी रही है, German Greek, कि of course, बेसक जो है बच्ची का जन्म को थोड़ा जादा बहतर माना जाता है, लेकिन जो यह सेरे मनी है, वो दोनों के लिए ही मना जाता है, लेकिन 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 ल ए पान एंड सिंगिंग क्या रही है कभी कि हम लोग इस ऐसे उसर पर इस तरह के उसर पर साथ में बैठते हैं पान खातें हैं जो पान खाने वाली है महिलाएं पान खातें हैं गीत भी गातें हैं Some of us might be, हम में से कुछ, कुछ जो है, young unmarried girls, कुछ जो है, हम में से क्या होती है, unmarried होती है, हम में से कुछ unmarried, यानी, शादी, शुदा, नहीं होती है, लड़कियां होती है, others, ages, ladies, of 40 or 50, और भी बहुत सारी महिलाएं होती है, जो की 40 से 50 सालों के भी बिच की होती है, There are so many jokes, बहुत ही, अलग-अलग तरीके की jokes होते हैं, so much laughter बहुत ही, हसते भी हैं, लोग joke होगा, तो हसेंगे ही, people look so funny, eating pan and singing, उस समय, जिस समय ये function चल रहा होता है, उस समय लोग बिलकुल ही funny दिखाई पड़ते हैं, एकदम joker जैसे लगते हैं, वो इसलिए क्योंकि सभी तो उनका दात जो है, पान से रंगा हुआ दिख रहता होगा, तो इसलिए वो funny भी लगते हैं, ठीक है, कह रही हैं कि बिलकुल ही funny दिखते हैं, the men don't take much part, men, यानि पूरुस, पूरुस लोग जो है, इसमें ज्यादा भाग नहीं लेते हैं, they may come and have a look at the baby, but the singing the gathering together at night, it is all, women, the songs are simple songs, which are rarely written down, कह रही हैं, बता रही हैं कवीतरी, कि men, the men, don't take much part, जो पूरुस वर्क के लोग हैं, वो इसमें ज्यादा भाग नहीं लेते हैं, देख में, कम, वो आते तो हैं, and have a look, और बच्चे को एक नजर देखते हैं, add the baby, फिर वो चले जाते हैं, लेकिन, but the singing, लेकिन जो गाने वाली जो बात है, जो गाना बजाना जो होता है, जो भीड, the gathering together at night, और जो भीड जमात लगा रहता है, वो रात देर तक चलता रहता है, it is all women, the songs are simple songs which are rarely written down, और वो जो प्रोग्राम है, जो celebration है, वो चलता रहता है, पुरुस लोग तो आते हैं, देखते हैं, चले जाते हैं बच्चे को, लेकिन महिलाओं के दोरा ये प्रोग्राम जो है, गीत जो है, गाया जाता रहता है, और देर रात तक ये प्रोग्राम होता रहता है, और गीत भी कैसा, वीच आर रेरली रिटेन डाउन, और गीत भी कैसा होता है, जो गाती है महिलाओं उस दोरान, वो गीत सायद ही कभी लिखा गया हो, ऐसा गीत होता है, दे आर अबोर्ड दा, लाइफस ओ वुमेन इन बंगाल, कहा जा रहा है कि यहीं जो है, बं बंगाली जो महिलाओं होती है, उनके यहां भी इसी तरह की आउसरों को मनाया जाता है, आगे आपके बुक में थोड़ा सा दिया है, विल्सन अमरित फाइंडिंग अ वोईस, एसीन वुमेन इन ब्रिटेन, लंडन, यह भी एक बुक है, जिसके बुक में जो है, इस तरह की बारे मुँस में विख्या किया गया है, ठीक है, तो यह हम लोग वीडियो में 4 से ले करके, ठीक है, 4 से ले करके 6 तक हमने देख लिया है, अगे वाला जो हमारा एक और वीडियो आएगा, जो की लेक्षर 3 होगा, यह लेक्षर 2 है, जिसमें कि हम लोग इस चैप्टर को कम् पूरा त्यार हो लें, इसको याद रख लें कि पूरा स्टोरी जो था, अब तक क्या-क्या था, पूरा प्रैक्टिस कर लें, पिछले वाले वीडियो को भी देख करके, इसको भी ताकि आगे वाला जो मैं बनाऊं, तो आपको समझने में किसी भी तरग का दिक्कत ना हो, ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, लेक्स नमर थ्री के साथ, ओके?